हेलो सो S.k Electronics work का स्वागत दोस्तों, कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, अच्छे रहोगे। दोस्तों एफ एन डी का मेरे पास home theatre Repair होने के लिए ए पाँच सौ बीस, ठीक है। तो इसमें समस्या क्या है, कस्टमर ने कहा जैसे मैं बोर्ड में तार लगा रहा हूँ, मतलब इसके ऑन कर रहा हूँ, देखिए यहाँ मॉडल नंबर अच्छे से देख लीजिए। तो जैसे ही इसे ऑन कर रहे हैं, टिक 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 इस तरह से कर रहा है, मतलब इसमें साउंड बिल्कुल तो आ ही नहीं रहा है। अगर मैं सीरीज बोर्ड में लगा रहा हूँ तो शॉर्टिंग दिखा रहा है ये, मतलब फुल बल्ब ग्लो होता है, ब्लिंकिंग करता है। तो दोस्तों अभी दिखाना चाहता हूँ, ये मैंने सीरीज बोर्ड में लगाया, लाइन हमारी चालू है दोस्तों। इसमें ये मत समझना कि मीटर नहीं चल रहा तो लाइन चालू नहीं है, वो लाइन चालू है, वहाँ पे दिखाना चाहता हूँ आपको। देखिए वो लाइन हमारी चालू है। तो मैं जैसे यहाँ पे ऑन करता हूँ, देखिए ऑन किया और सीरीज बल्ब का बल्ब देखिए इस तरह से ब्लिंकिंग कर रहा है, देखिए देखिए, ठीक है दोस्तों, ये प्रॉब्लम है इसमें हमारी, देख लीजिए इस तरह से टिक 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 इस तरह से कर रहा है, ये हमारी मेन प्रॉब्लम इसमें। ठीक है दोस्तों, आपने देख लिया। तो ये है इसमें मेन प्रॉब्लम, इसको ठीक करेंगे दोस्तों। इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है वो चीज़ बताएंगे, क्या क्या चीज़ चेक करनी चाहिए ऐसी प्रॉब्लम में आपको, क्या क्या नहीं, तो सब कुछ। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखना, बहुत अच्छी होने वाली है। देखिए प्रॉब्लम देख लीजिए पहले अच्छे से, सॉल्यूशन तब करेंगे। देखिए ठीक है, इस तरह से। तो मैंने कैमरा सेट किया, मैं जल्दी से इसे खोल लेता हूँ यहाँ पे इसके सभी पेज और मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों जो जो हमारे चैनल पे आप नए वीडियो देख रहे हैं, नए बंदे जो हैं वो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, जिसने नहीं कर रखा उसे के लिए बोल रहा हूँ, जिसने कर रखा तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि दोस्तों हम एक वीडियो रोज़ लाते हैं आपके लिए नए नए टॉपिक पे और नए नए फॉल्ट, क्योंकि दोस्तों हमारे तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक शॉप है, कुछ ना कुछ रिपेयर होने के लिए आता ही रहता है। इसलिए कहता हूँ सब्सक्राइब कर लो, कुछ सीख के जाओगे, नुकसान तो आपको इसमें कुछ है ही नहीं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे सबसे पहले ऐसी कंडीशन में क्या चीज़ करनी, चेक चेक करनी चाहिए आपको। तो ऐसी प्रॉब्लम में आपको सबसे पहले सेकेंडरी सेक्शन यानी कि सप्लाई का सेकेंडरी सेक्शन में डायोड चेक करनी चाहिए। तो जैसे हमने यहाँ पे बोर्ड बाहर निकाल लिया है, इसमें हमारी तीन आईसी लगी हुई है, अपना यानी कि सप्लाई वाला एस एम पी एस यानी कि एस एम डी सिस्टम है सारा इसमें। तो दोस्तों एस एम डी सिस्टम में इसमें प्रॉब्लम क्या है, अब देखिए ये जो बोर्ड है हमारा कंबाइंड बोर्ड है, ठीक है। अब इसमें दोस्तों आपको फॉल्ट कैसे फाइंड करना है कि ये प्रॉब्लम कहाँ पे आ सकती है, मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये दोस्तों प्राइमरी सेक्शन का फॉल्ट नहीं है, ये आपका सेकेंडरी सेक्शन का फॉल्ट है। मैं पहले आपको दोबारा से एक बार चला के दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने बोर्ड में तार लगाया, देखिए फॉल्ट वही है, ठीक है। क्योंकि कुछ मैकेनिक ये बोलते हैं दोस्तों आप, आप कैमरा सेट करने करने में कुछ प्रॉब्लम कर देते हो, बहुत से उस पर मैंने कमेंट देखी है, पर हमारी वीडियो पर नहीं मिलेंगे क्योंकि हमारी वीडियो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट रियल रहती है, ठीक है। अब दोस्तों ये फॉल्ट है। अब इसमें दोस्तों इस कंडीशन में हमारा दोस्तों सेकेंडरी सेक्शन का फॉल्ट होता है, प्राइमरी का नहीं। अब प्राइमरी सेकेंडरी क्या होता है इसमें दोस्तों, हमारी सप्लाई होती है एक तरफ एसी सेक्शन, एक तरफ डीसी सेक्शन। तो डीसी सेक्शन में हमारा फॉल्ट होता है। जो ये ट्रांसफार्मर लगा है इससे आपका सेकेंडरी सेक्शन है दूसरी तरफ तीन तार होते हैं, बीच वाला ग्राउंड और लेफ्ट राइट वाले दोस्तों आपके डायोड लग के आपका, आपके कैपेसिटर पे चले जाते हैं। तो दोस्तों वहाँ पे हमारे चार डायोड लगे हैं, उन चार डायोड में से आपको चेक करना है, कोई ना कोई शॉर्ट भी हो सकता है, उससे आगे भी लाइन ट्रैक करनी है उसमें भी शॉर्टिंग हो सकती है, प्लस माइनस कैपेसिटर में शॉर्टिंग हो सकती है। तो सबसे पहले ये चार डायोड चेक करने होंगे। तो ये चार डायोड हमारे सेकेंडरी सेक्शन में लगे हुए हैं और फिर उसके बाद में आईसी चेक करनी होंगी, फिर कैपेसिटर। तो पहले यहाँ पे हमें डायोड ही चेक करने होंगे, ये वाले चारों डायोड। तो मल्टीमीटर को लेंगे, मल्टीमीटर को लेने के बाद उसे लगाएंगे कंटिन्यूटी मोड पे, यानी कि बजर मोड पे, ठीक है। उस समय आपका सेट ऑफ हो, यहाँ पे लाइन बंद हो, ठीक है, यानी कि अपना एम्पलीफायर या जो भी आपको home theatre है वो बंद होना चाहिए। तो कंटिन्यूटी मोड पे लगाएंगे, दोनों पे देखेंगे तो दोस्तों यहाँ पे भी शॉर्टिंग नहीं है, देखिए, ठीक है, ये हमारा क्लियर है, दोनों तरफ से देख लेते हैं तो ये क्लियर है, ठीक है। तो ये दो तो क्लियर हो गई, अब ये दो दे देखते हैं हम कितनी आ रही है। तो ये दो भी हमारे ठीक है, ठीक है, देख लीजिए दोनों तरफ से देख लेंगे, क्लियर है। अब कहोगे डायोड की तो एक तरफ से आती है एक तरफ नहीं, तो ये सर्किट में लगा हुआ है दोस्तों, वो उस चीज़ से बेफिक्र रहिए। तो दोस्तों पूरा प्लस माइनस लाइन पे देख लेते हैं हम, देखिए यानी जो कैपेसिटर लगे हुए हैं, देखिए इस पर भी शॉर्टिंग नहीं है, उस पर भी शॉर्टिंग नहीं है। तो दोनों लाइन पे हमने शॉर्टिंग देख ली, दोनों कैपेसिटर पे भी शॉर्टिंग नहीं है। तो दोस्तों एक बार लाइन बदल के देख लेते हैं, तो दोस्तों यहाँ पे शॉर्टिंग नहीं है बिल्कुल भी। तो हमारे कैपेसिटर ओके हैं, हमारे डायोड ओके हैं। तो हमें दोस्तों यहाँ पे तो लाइन क्लियर है हमारी ये सब चीज़। तो हमें करना क्या है अब इसमें दोस्तों, हमें आईसी को चेक करना होगा विदाउट बोर्ड में से निकाले हुए। इसका एक बहुत सिंपल मेथड है, बहुत सिंपल है, देख लीजिए, समझ लीजिए, अगर आपसे नहीं आता तो बहुत ईजी है। देखिए हमारी आईसी की पिन नंबर टोटल पाँच होती हैं, इसमें बीस तीस आईसी लगी हुई है, पिन नंबर पाँच होती है। वन ऑडियो के लिए, टू आपकी छोड़ दीजिए, आपकी थ्री और फाइव पे जाइए, थ्री और फाइव पे और फोर पे, इन पे काम होता है हमारा। तो ऐसे यहाँ पे one two three four five इस तरह से काउंट होता है, ठीक है। तो हमें पिन नंबर फोर पे कोई सी भी एक प्रोब लगानी है मल्टीमीटर की, ठीक है। तो कंटिन्यूटी मोड पे लगा रहने देना है। देखिए ये यहाँ पे आईसी लगी हुई है, ये है, ठीक है। इस पर पिन नंबर फोर पे कोई सी भी प्रोब लगानी है और पिन नंबर थ्री पे और पिन नंबर फाइव पे रीडिंग चेक करनी है। देखिए पिन नंबर थ्री देखिए कोई शॉर्टिंग नहीं है, और पिन नंबर फाइव तो कोई शॉर्टिंग नहीं है, ठीक है। देखिए यहाँ पे इस तरह से स्पीकर के वायर पे एक लगा के और फिर बाकी जो थ्री और फाइव पे देखिए यहाँ पे, देखिए थ्री पे यहाँ पे देखिए दोस्तों शॉर्टिंग आ चुकी है, वन पॉइंट फाइव आ रही है, वो सॉरी एक सौ पाँच आ रही है, तो यहाँ पे तिहत्तर आ रही है। तो यहाँ पे पिन नंबर फोर से थ्री पे और फोर से फाइव पे यहाँ रीडिंग चेक करनी है दोस्तों, यहाँ पे बीप बोल रहा है। तो फिर अगली चेक कर लेते हैं, इस पर हमारी शॉर्टिंग नहीं आ रही, देखिए उस पर शॉर्टिंग आ रही है, यानी पहले किसी ने काम किया था यहाँ पे, पहले भी चेंज वेंज हुआ है काम। तो दोस्तों यहाँ पे इसमें हमारी इस आईसी में शॉर्टिंग है, तो मैं पिन नंबर फोर से लगाता हूँ। देखिए पिन नंबर फोर से लगाई, फिफ्थ पे देखिए शॉर्टिंग है, ठीक है। तो दोस्तों हमारी ये बीस तीस वाली आईसी शॉर्ट है। ये इसका चेक करने का यही तरीका है दोस्तों। स्पीकर की आउटपुट यानी कि पिन नंबर फोर पे आईसी की एक प्रोब रख लीजिए मल्टीमीटर से कंटिन्यूटी मोड पे कोई सी भी, ठीक है। उसे रखने के बाद थ्री पे और फाइव पे फ़ोन नंबर फोर से चेक करनी है आपको रीडिंग कितनी आ रही है। अगर आपकी चार सौ पाँच सौ आती है तो I C hundred one percent okay है। अगर इससे नीचे आपकी दो सौ ढाई सौ तीन सौ इस तरह के आसपास आती है, अप डाउन आती है, तो दोस्तों हंड्रेड वन परसेंट आपकी आईसी शॉर्ट है। तो दोस्तों हमने यहाँ पे फाइंड किया तो हमें बीच वाली सेंटर वाली आईसी शॉर्ट मिली। शॉर्ट मिलने की वजह से ही दोस्तों ऐसा फॉल्ट बन सकता है, वो अभी देखेंगे, क्योंकि जब हमारी लाइन आगे प्लस माइनस वाली शॉर्ट हो जाएगी तो दोस्तों क्या होगा, आपकी सप्लाई जो है एस करंट को छोड़ती रहेगी, लेती रहेगी, छोड़ती रहेगी, लेती रहेगी। लेकिन ट्रांसफार्मर में क्या होता है, हमारा डायरेक्ट करंट चलता रहता है और डायोड फूक जाते हैं और आपका हो सकता है ट्रांसफार्मर भी फूक जाता अगर ये प्रॉब्लम आती और आईसी हमारी फट जाती। लेकिन एस एम पी एस में दोस्तों ये है कि वो आपको स्विचिंग बंद चालू बंद चालू करती रहती है, लेकिन शॉर्टिंग में हमारा नुकसान नहीं करती है। तो सिर्फ हमें दोस्तों ये आईसी निकाल दी यहाँ पे अब जल्दी से, और हम इसको चेक कर लेते हैं बाहर निकाल के, क्या पता बोर्ड में कुछ प्रॉब्लम हो। बोर्ड में ऐसी वैसी प्रॉब्लम नहीं होती, और फिर भी हमने निकाल ली, इसको चेक कर लेते हैं यहाँ पे। तो पिन नंबर फोर पे लगाया और थ्री पे, तो दोस्तों देखिए शॉर्टिंग है, ठीक है, यहाँ पे शॉर्टिंग है और पिन नंबर फाइव पे भी। तो आईसी हमारी बिल्कुल पूर्ण रूप से शॉर्ट है। तो इसका आईसी का नंबर है बीस तीस, बीस तीस या बीस पचास भी लगा सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आईसी को निकाल दिया, बिना आईसी के अब सेट को एक बार चेक करके देख लेते हैं। ये सब वूफर का हमने वायर लगा देते हैं, हमने जिक निकाल दी थी कनेक्टर, सेट को ऑन करते हैं और देखते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे हमिंग आ रही है, देखिए देखिए, ठीक है। तो ये तो क्लियर होगा कि दोस्तों हमारा आईसी में फॉल्ट था। हमने दोस्तों ट्रैकिंग करना बताया आपको कैसे कैसे ट्रैक किया जाता है, पहले डायोड फिर कैपेसिटर फिर सीधा आईसी। अब यहाँ पे वोल्टेज चेक कर लेते हैं। देखिए चौदह point twenty nine D C volt पे लगाया हमने, बीस वोल्ट पे, और देखिए दूसरी सेक्शन पे भी चौदह पॉइंट कुछ और चौदह पॉइंट कुछ, दोनों पे वोल्टेज फिक्स आ रहे हैं। तो दोस्तों हमारी सप्लाई सेक्शन अब क्लियर है। इस आईसी की वजह से शॉर्टिंग दिखा रहा था दोस्तों, हमें ये आईसी चेंज करनी होगी। आईसी का नंबर वही है, सब जानते हैं, बीस तीस पाँच पाँच पिन की, ठीक है। तो दोस्तों हमें इस आईसी को चेंज कर लेना होगा, यानी कि बदल देना होगा। तो हमने वो पुरानी आईसी तो निकाल दिया, हम नई आईसी को लगा देते हैं। सेट को ऑफ कर दिया है, तो हम जल्दी से इसको लगाते हैं, कस लेते हैं। कसने के बाद ही दोस्तों सोल्डरिंग करनी चाहिए। आईसी हो सोल्ड, चाहे आपका मॉसफेट हो, चाहे ट्रांजिस्टर हो, चाहे आईजीबीटी हो, कुछ भी हो, कसने के बाद ही सोल्डरिंग करनी चाहिए। अगर आपने पहले सोल्डरिंग कर दी फिर कस रहे हो तो आपका प्रिंट फट सकता है, उसकी शेप बिल्कुल सही नहीं आएगी। और सोल्डरिंग करने के बाद उसकी सभी पिनों को साफ़ कर लेना है और फिर आपको क्लियरली चेक करना है।
तो दोस्तों अब मैं फॉल्ट दोबारा से दिखा देता हूँ, क्लियर हुआ है या नहीं हुआ है। देखिए सेट वही है हमारा, और मैं यहाँ पे सीरीज बोर्ड में लगाता हूँ। तो दोस्तों देखिए स्विच बोर्ड में लगा रहा हूँ और सेट हमारा ऑन है, पर लेकिन अब इस तरह की प्रॉब्लम नहीं है। देखिए देखिए यहाँ पे हमिंग भी आ रही है जो हाथ लगाने पे आती है ऑडियो। ठीक है दोस्तों मेरे भाई, बिल्कुल मैंने क्लियर तरीके से आपको समझा दिया है। इस तरह से आपको ट्रैकिंग करनी है। देखिए अब क्लियर, एक बार मैं आपको चेक भी करके दिखा देता हूँ साउंड वाउंड इसका। मैं स्पीकर लगा के दिखाता हूँ, कैमरे को सेट करता हूँ ज़रा। अब दोस्तों मैं स्पीकर लगा के दिखाता हूँ आपको। पहले इनपुट ऑडियो देता हूँ, बेस देखेंगे और फिर आउटपुट ऑडियो देखेंगे। ये हमने इनपुट दी इसको, तो यहाँ बेस वेस आ रही है। देखिए वहाँ पे बेस धुआं सा निकला, <laughs> मतलब धुआं नहीं है वो हवा है, बिल्कुल क्लियर है। स्पीकर लगा के देखते हैं, देखिए तो स्पीकर में आवाज़ आ रही है। देखिए तो दोस्तों हमारा सेट बिल्कुल क्लियर है। दोस्तों सेट बिल्कुल क्लियर, दोनों तरफ ओके हमारा हो गया। आज के इतना ही, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों प्लीज़ लाइक तो बनता है। जय हिंद।